नमस्कार सभी को, आपके अपने चैनल computer4quant के अंदर फिर से आपका हार्दिक स्वागत है। आज का जो हमारा टॉपिक है वो है minimal cover या canonical फॉर्म। तो इसको किस तरीके से निकालेंगे तो ये सारी चीज़ें हम इस वीडियो के अंदर देखेंगे, तो शुरू से लास्ट तक बने रहिए। तो minimal cover निकालने के लिए सबसे पहले हमें क्या निकालना पड़ेगा, मिनिमम सेट निकालना होगा। ओके, तो मिनिमम सेट निकालने के लिए कुछ स्टेप्स दी हुई है, तो आप उनको वन बाय वन फॉलो कीजिए, तो उससे आप क्या पहुंच पाएंगे, मिनिमम सेट तक पहुंच पाएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहली स्टेप क्या है, यहाँ लिख लीजिए आप स्टेप वन। स्टेप वन क्या है, split the FD so that right hand side contain single attribute। क्या है इसका मतलब, अभी समझते हैं हम। आपको क्या करना है, आपको एक एफडी दी हुई होगी, उसको स्प्लिट करना है। कब करना है, अगर राइट हैंड साइड के अंदर एक से ज़्यादा एट्रीब्यूट हो। तो इसका मतलब क्या है, देखिए मान लीजिए आपको दे रखा है ए डिटरमाइंस सी और डी, तो आप उसको क्या करेंगे, स्प्लिट कर देंगे या डीकम्पोज कर देंगे। हमने देखा था ना इन्फेरेंस रूल या एक्सियम्स रूल के अंदर, तो इसको आप कैसे लिख सकते हो, A determines C and A determines D. Okay, A determines C और ए डिटरमाइंस डी। तो कोशिश हम ये करेंगे कि हमें राइट हैंड साइड के अंदर हमेशा हमारे पास क्या रहना चाहिए, सिंगल एट्रीब्यूट रहना चाहिए। ये क्या थी आपकी स्टेप फर्स्ट। अब क्या है आपकी स्टेप सेकंड। स्टेप सेकंड के अंदर हम क्या करेंगे, देखिए, find the redundant, redundant attribute on left hand side and delete it. अब इसका क्या मतलब हुआ, एग्जाम्पल से हम समझने की कोशिश करते हैं। तो मान लीजिए कोई एफडी दी हुई है, A B determines C, okay, A B determines C, तो लेफ्ट हैंड साइड के अंदर हम कोशिश करेंगे कि अगर सिर्फ ए से सी डिटरमाइंस हो जाता है तो मैं बी को डिलीट कर दूंगा, और अगर सिर्फ बी से सी, सॉरी, अगर सिर्फ ए से, अगर ए के अंदर बी है तो मैं इस बी को डिलीट कर दूंगा, और अगर बी के अंदर ए है तो मैं क्या करूंगा, इस ए को डिलीट कर दूंगा। तो देखिए ए को सबसे पहले आप डिलीट कीजिए और बी का आप क्या निकालिए, क्लोजर निकालिए। अगर बी के अंदर ए है तो मैं ए को डिलीट कर दूंगा। तो अब एग्जाम्पल से करेंगे तो आपको ज़्यादा समझ में आ जाएगा। तो आप ऐसे लिख सकते हैं, Delete A if B plus, B का क्लोजर डिटरमाइंस ए, अगर जो बी का क्लोजर है वो ए को डिटरमाइन कर देता है। और इसका उल्टा हो जाएगा, अगर बी को मैं डिलीट करता हूं और ए का क्लोजर अगर बी बता देता है तो मैं बी को क्या कर दूंगा, डिलीट कर दूंगा। तो स्टेप कौन सी हो गई आपकी, स्टेप सेकंड। फिर नेक्स्ट देखिए स्टेप थर्ड कौन सी है। स्टेप थर्ड के अंदर क्या होगा, find the redundant attribute, redundant FD, redundant FD को हम फाइंड करेंगे एंड डिलीट, और उसको क्या कर देंगे हम, डिलीट कर देंगे। तो ये तीन स्टेप्स है, तो वन बाय वन हम सारी स्टेप्स को देखेंगे, एग्जाम्पल करेंगे, उससे आपको ज़्यादा क्लियर हो जाएगा। तो एक बार आप देख लीजिए वापस, राइट हैंड साइड के अंदर हम सिंगल एट्रीब्यूट रखेंगे, लेफ्ट हैंड साइड के अंदर हम कोशिश करेंगे कि अगर दो एट्रीब्यूट हो तो उसको वन के अंदर कन्वर्ट करने की कोशिश करेंगे। और स्टेप थ्री क्या हो जाएगा, अगर कोई भी रिडंडेंट एफडी है तो उसको मैं डिलीट करने की कोशिश करूंगा। तो चलिए बढ़ते हैं हम क्वेश्चन की ओर, क्वेश्चन से ज़्यादा क्लियर हो जाएगी ये चीज़ें। तो ये क्वेश्चन दिया हुआ है, इसका हम मिनिमम सेट निकालने की कोशिश करते हैं। ओके, तो वही प्रोसेस रहेगा। तो सबसे पहले क्या करेंगे हम, स्टेप फर्स्ट करेंगे। स्टेप फर्स्ट के अंदर हमने क्या सीखा कि राइट हैंड साइड के अंदर को, राइट हैंड साइड के अंदर हमेशा हमारे पास सिंगल एट्रीब्यूट होना चाहिए। तो देखिए यहाँ पे राइट हैंड साइड के अंदर, तो देखिए A to B okay, single attribute है, A B to D okay, यहाँ पे हमारे पास क्या है, सिंगल एट्रीब्यूट है। यहाँ पे देखिए ई से ए डी बन रहा है, तो हम क्या करेंगे, इसको डीकम्पोज कर देंगे। ओके, ये क्या हो जाएगा, ई से ए और क्या हो जाएगा, ई से डी हो जाएगा। ओके, इसको मैंने डीकम्पोज कर दिया है। ध्यान रखना लेफ्ट हैंड साइड को आप डीकम्पोज नहीं कर सकते, ओके, राइट हैंड साइड को आप डीकम्पोज कर सकते हो। और ये क्या हो जाएगा, ई से एच। तो फर्स्ट स्टेप हमारी कंप्लीट हो चुकी है। अब हम क्या करेंगे, सेकेंड स्टेप। सेकेंड स्टेप के अंदर मैंने क्या बताया था, लेफ्ट हैंड साइड के अंदर हम कोशिश करेंगे कि इसको सिंगल एट्रीब्यूट बनाने की कोशिश करेंगे या एक्सट्रेनियस जो एट्रीब्यूट है उसको रिमूव करने की कोशिश करेंगे। कहने का क्या मतलब है, इसको लिख लीजिए। देखिए ये क्या आपके पास ए बी डिटरमाइंस डी। अब हम ये चेक करेंगे कि अगर ए को मैं रिमूव करता हूं तो क्या बी से मैं ए डिटरमाइन कर सकता हूं क्या। तो मान लीजिए ए को मैंने एक बार रिमूव कर दिया और बी का मैं क्या निकालूंगा, क्लोजर निकालूंगा। तो आप ऐसा कीजिए बी का भी क्लोजर निकालिए और ए का भी क्लोजर निकालिए एक एक बार। तो मैंने सबसे पहले बी को हटाया, ए को हटाया और बी का क्लोजर निकाला। तो बी का क्लोजर क्या हो जाएगा, बी। और आपको कहाँ चेक करना है, इसके अंदर क्या बी से आप ए डिटरमाइन कर पा रहे हैं क्या। यहाँ देखिए बी से ए डिटरमाइन नहीं कर पा रहे, इसका मतलब आप ए को रिमूव नहीं कर सकते। अब क्या करिए, आप ए का क्लोजर निकालिए, ये क्या हो जाएगा ए, और ए से बी डिटरमाइन करने की कोशिश कीजिए। तो यहाँ देखिए ए से बी डिटरमाइन हो रहा है, इसका मतलब ये अगर मैं इस एफ डी के थ्रू जाता हूँ तो ये क्या आपकी वैलिड है। तो इससे आपको क्या समझ में आया, अब आपको ए बी पूरा नहीं रखना है, इसकी जगह आप क्या रखोगे, ए डिटरमाइंस डी, क्योंकि बी को ए खुद अपने आप के अंदर डिराइव कर रहा है। तो अभी आपकी एफ डी कैसे हो जाएगी, ये A determines B, A determines D, E determines A, E determines D और ई डिटरमाइंस एच। ये समझ में आया आपको? आपको ए बी डिटरमाइंस डी, तो सबसे पहले आप एक की दोनों एट्रीब्यूट में से दोनों का आप क्लोजर निकाल लीजिए, बी का क्लोजर, ए का क्लोजर, और आप चेक कीजिए कि इस क्लोजर से मैं जो पास वाला एट्रीब्यूट उसको डिराइव कर पा रहा हूँ या नहीं। अगर डिराइव नहीं कर पा रहा हूँ तो एज इट इज रहने दीजिए, और अगर डी कर डिराइव कर पा रहा हूँ तो उस एफ डी को आप ले लीजिए। तो यहाँ पे मैंने ए ले लिया और डी को मैंने एज इट इज रख दिया। ओके, थर्ड वाली स्टेप हमारी क्या है, अगर इस एफ डी के अंदर कोई रिडंडेंट एट्रीब्यूट है तो उसको मुझे क्या करना है, रिमूव करना है। तो रिडंडेंट एट्रीब्यूट कैसे निकालेंगे, तो उसके लिए भी हम क्या करेंगे, क्लोजर निकालेंगे। तो सबसे पहले इस एट्रीब्यूट को मैं ले रहा हूँ, इस एफडी को ले रहा हूँ और लेफ्ट हैंड साइड का क्लोजर निकाल रहा हूँ। तो अब क्या करना है आपको, ये वाली एफडी को हाइड करना है और बाकी एफडी से ए से बी डिटरमाइन करने की कोशिश करनी है। तो देखिए मैं इसको हाइड कर रहा हूँ, क्या मैं बाकी एफडी से ए से बी निकाल सकता हूँ क्या? ए से ए तो आ गया, पर कहीं ए से बी निकल रहा है? नहीं निकल रहा है। इसका मतलब ये एफडी मेरी सेट के अंदर रहेगी या रहेगी। फिर नेक्स्ट चलता हूँ वापस, इसका क्लोजर निकालता हूँ, इस वाले ए का है ना, सेम स्टेप रिपीट करनी है। अब आपको ए से डिटरमाइन, ए से डी निकालने की कोशिश करनी है। तो देखिए यहाँ पे ए से क्या निकला आपके पास, बी निकला है, सॉरी यहाँ डी नहीं आएगा, ए से ए आएगा, ए से बी निकला है और कुछ भी नहीं है। तो क्या ए से डी निकल पाया है? नहीं। तो ये एफ डी भी आपकी इस सेट के अंदर रहेगी, इसको मैं नहीं हटा सकता। बस इसी प्रकार से चलना है आपको। ई का क्लोजर निकालिए और इस क्लोजर से आपको क्या ए निकालने की कोशिश करनी है। तो यहाँ से नहीं, यहाँ से नहीं, यहाँ से नहीं, यहाँ से नहीं, यहाँ से तो आपका डी आ जाएगा और एच आ जाएगा। तो ये वाली एफ डी भी आपकी सेट के अंदर रहेगी। फिर आप क्या करेंगे, इसका क्लोजर निकालिए, इस ई प्लस का। क्या इस एफ डी को हटाने से क्या डी में निकाल सकता हूँ कि यहाँ देखिए ई से आराम से डी निकल पा रहा है। तो ये एफ डी क्या कर दीजिए आप, रिमूव कर दीजिए, क्योंकि ई से डी इस वाली एफ डी से डिराइव हो रहा है, तो इसकी मुझे ज़रूरत नहीं है ना, ये रिडंडेंट है। अब इसको चेक करिए ई टू एच, तो यहाँ अगर आप देखोगे तो इसको आप हाइड कीजिए और निकालने की कोशिश कीजिए, ई आ जाएगा और ई से आपके पास क्या आ जाएगा, ए आ जाएगा और ई से आपके पास क्या डी आ जाएगा। क्या एच डिराइव हो रहा है? नहीं हो रहा है। इसका मतलब ये वाली एफ डी भी क्या रहेगी, आपकी इस सेट के अंदर मौजूद रहेगी। ओके, तो फाइनल जो मेरा मिनिमम सेट क्या आ गया देखिए, ए से बी, ए से डी, ई से ए और ई से एच। तो मेरा स्टार्टिंग सेट कौन सा था, ये वाला मेरा स्टार्टिंग सेट था। और फाइनल सेट कौन सा आ गया, ये। यहाँ पे देखिए एक दो तीन चार, यहाँ पे भी चार है, पर यहाँ पे जो ये एट्रीब्यूट और ये एट्रीब्यूट चेंज हो चुके हैं। तो ठीक है, तो ये फाइनल वाला आंसर क्या है मेरा, मिनिमम कवर है। किसका, इस एफडी का मिनिमम कवर कौन सा है, ये वाला इसका मिनिमम कवर है, या इसका क्या बोल सकते हैं हम, मिनिमम सेट है। ओके, तो उम्मीद है आपको ये समझ में आया होगा। तो चलिए अब हम एक और क्वेश्चन करके देखते हैं, तो आपको और ज़्यादा चीज़ें क्लियर हो जाएगी। तो देखिए ये क्वेश्चन दिया हुआ है, A B determine C, D determines E, E determine C is the minimal cover of A B determine C, D determines E, A B determine C और ई डिटरमाइन सी। ये ये पूछ रहा है कि ये इसका minimal cover है या नहीं। तो देखिए minimal cover करने के लिए एक तो तरीका है कि आप डायरेक्ट इसको जो भी हमने मिनिमाइजेशन मेथड पढ़ा है उससे आप डायरेक्ट कर सकते हो। ओके, और अगर आप इसका मिनिमाइजेशन लगाओगे तो आपके पास ये वाली, अगर इसके ऊपर आप मिनिमाइजेशन लगाते हो तो आपके पास ये वाला निकल के आ जाएगा। इसका मतलब ये क्या है, ये इसका minimal cover है। दूसरा तरीका क्या है, आप क्या कीजिए, अगर आपको किसी का minimal cover निकालना है तो सबसे पहले आप चेक कीजिए कि वो इक्विवेलेंस है या नहीं। ये नेगेटिव टेस्ट है एक्चुअली। अगर आप इक्विवेलेंस चेक करते हैं तो अगर वो इक्विवेलेंस नहीं है दोनों एफडी, इसका मतलब वो minimal cover नहीं है। और अगर इक्विवेलेंस है, इसका मतलब इसके बाद आप क्या कीजिए, मिनिमाइजेशन रूल को क्या कीजिए, लागू कीजिए, या मिनिमाइजेशन क्या कीजिए, चेक कीजिए। समझ में आई या नहीं बात? देखिए अगर आपको minimal cover निकालना है तो एक तो तरीका है डायरेक्ट इसको जो हमने स्टेप पढ़ी थी वन टू थ्री उसको डायरेक्ट अप्लाई कीजिए। और दूसरा तरीका क्या है, आप सबसे पहले इक्विवेलेंस निकाल लीजिए। अगर इक्विवेलेंस नहीं है तो आपको फर्दर मिनिमाइजेशन करने की ज़रूरत नहीं है। तो जैसे देखिए यहाँ पे ये और ये सेम है, डी और डी सेम है, ई और ई सेम है। ओके, तो मैं क्या करूँगा, सबसे पहले इक्विवेलेंस चेक कर लेता हूँ। अगर ये इक्विवेलेंस है तो फिर मैं क्या करूँगा, वो मिनिमाइजेशन वाला स्टेप लागू करूँगा, step one, step two, step three. अगर वो नहीं है तो मुझे आगे फर्दर सोल्व करने की जरूरत नहीं है, फटाफट एग्जाम के अंदर मैं जल्दी सोल्व करूँगा। तो यहाँ पे क्या करूँगा, मैं इस एट्रीब्यूट को चेक कर रहा हूँ, इससे ये डिराइव हो रहा है नहीं, तो मैं ए बी प्लस का क्या निकाल रहा हूँ, क्लोजर। तो ये क्या हो जाएगा ए बी, और यहाँ से मैं डिराइव करने की कोशिश कर रहा हूँ, ई डिराइव होता ही नहीं है, सी और अगर आप यहाँ देखोगे तो कहीं पे भी मैं ए बी से ई डिराइव नहीं कर पा रहा हूँ। इसका मतलब ये जो एफ डी है वो मैं इस वाली एफ डी से डिराइव नहीं कर पा रहा हूँ। इसका मतलब ये दोनों इक्विवेलेंस नहीं है। और अगर ये दोनों इक्विवेलेंस नहीं है इसका मतलब क्या हो गया, ये जो आपका जो दी हुई है एफ डी दोनों मिनिमल कवर नहीं है, ये वाली एफ डी इसकी मिनिमल कवर नहीं है। ओके, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, it is not minimal cover. Okay, तो उम्मीद है आपको समझ में आया होगा। तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और अपने फ्रेंड्स के साथ ज़रूर शेयर करें। Thank you.